बहुत समय पहले की बात है, सोनपुर नामक गांव में सपना और उसकी छोटी बहन नैना दो अनाथ लड़की रहा करती थी। कुछ समय पहले ही एक दुर्घटना में सपना और नैना के माता पिता की मृत्यु हो जाती है, जिस वजह से दोनों बहनें अनाथ हो गईं और किसी भी रिश्तेदार ने दोनों अनाथ बहनों को सहारा नहीं दिया। बेचारी दोनों अनाथ बहन एक दूसरे का ही सहारा थी। सपना नैना से बड़ी थी, नैना बहुत छोटी थी, इसलिए नैना की सारी जिम्मेदारी सपना के ऊपर ही आ चुकी थी। इसलिए वह अपना और अपनी छोटी बहन का पेट भरने के लिए एक सड़क के किनारे बैठकर नेल पॉलिश बेचा करती थी। अगर नेल पॉलिश बिक जाया करती तो वह दोनों अनाथ बहनें खाना खा लिया करती, अगर नहीं बिकती तो उन्हें भूखा ही सोना पड़ता था। इसी तरह कठिनाइयों से भरा दोनों बहनों की जिंदगी गुजर बसर हो रही थी। हमेशा की तरह आज भी सपना नेल पॉलिश बेचने जाती है। आंटी जी, यह देखिए कितनी सुंदर सुंदर कलर की नेल पॉलिश है। अगर आप इन्हें दुकान से खरीदने जाएंगी तो यही आपको 100 रुपये की मिलेगी, लेकिन मैं आपको सिर्फ 50 रुपये में ही दे रही हूँ। मुझसे खरीद लीजिए। अगर आप मुझसे नेल पॉलिश नहीं खरीदेंगी तो मुझे और मेरी छोटी बहन को खाना नहीं मिलेगा, जिन्होंने 4 दिन से कुछ नहीं खाया, क्योंकि पता नहीं 4 दिन से मेरी नेल पॉलिश क्यों नहीं बिक रही। आज तो आप खरीद ही लीजिए आंटी जी। क्या लड़की, मैं तुझे फुटपाथ से नेल पॉलिश खरीदने वाली नजर आ रही हूँ? मैं ब्रांडेड नेल पॉलिश खरीदती हूँ, तुम्हारी जैसे लोकल नेल पॉलिश नहीं खरीदती। अगर तूने और तेरी छोटी बहन ने खाना नहीं खाया तो मैं क्या करूँ? मैंने तुम जैसी अनाथ लड़कियों की जिम्मेदारी तो नहीं उठाई। मेरी बला से तुम भूखी ही मर जाओ, मुझे क्या। ऐसे दुत्कार के वह औरत वहां से चली जाती है। सपना को इतनी ज्यादा तेज भूख लग रही थी कि उसे भूख बर्दाश्त नहीं हो रही थी। तभी वह अपनी छोटी बहन के बारे में सोचती है। 4 दिन से पानी पी पी कर मेरा ये हाल हो रहा है, मैं तो बड़ी हूँ, छोटी का क्या हाल हो रहा होगा। मैं आज छोटी से वादा कर कर आई थी कि आज उसे खाना ज़रूर खिलाऊंगी, लेकिन लगता है आज भी मेरी नेल पॉलिश नहीं बिकेंगी। मैं क्या करूँ, मैं छोटी को क्या जवाब दूंगी? ऐसा सोचकर सपना उदास हो जाती है और सड़क पर आते जाते सभी औरत और लड़कियों को देखती है कि कोई तो उसकी नेल पॉलिश खरीद ले, लेकिन कोई भी बेचारी के पास नेल पॉलिश खरीदने नहीं आता। सपना बहुत ज़्यादा उदास हो जाती है। तभी सपना की नज़र झूठे 2 बर्गर के ऊपर जाती है, जिसे कोई कुत्ते के लिए डाल कर गया था, लेकिन वह कुत्ता उन दोनों बर्गर को छोड़कर चला जाता है। तभी यह देखकर सपना सोचती है, इस कुत्ते की ज़िंदगी हम दोनों बहनों से कितनी ज़्यादा बेहतर है। कम से कम इसे सड़क के किनारे खाना तो मिल जाता है। हम गरीब और अनाथों की तरफ तो कोई देखना भी पसंद नहीं करता, जैसे हम इस दुनिया के ही ना हो, हम कोई गंदी नाली का कीड़ा हो। लगता है आज ये झूठे बर्गर ही खाने पड़ेंगे। मुझे नहीं लगता आज भी मेरी नेल पॉलिश बिक पाएंगी। मुझे ये झूठे बर्गर उठा लेने चाहिए, कभी दूसरा कुत्ता आकर इन्हें खा ले।
ऐसा सोचकर और आंखों में आंसू लेकर सपना जैसे ही वह झूठे बर्गर उठाने के लिए उनके पास जाती है तो तभी सपना के पास दो लड़कियां अपनी माँ के साथ नेल पॉलिश खरीदने आती हैं। सुनो लड़की, यह नेल पॉलिश कितने की है? मेरी बेटी को पता नहीं तुम्हारी लोकल नेल पॉलिश क्यों पसंद आ रही है। मैंने इन्हें 100 बार समझाया, कहा कि मैं तुम्हें ब्रांडेड नेल पॉलिश दिला देती हूँ, लेकिन कह रही हैं कि इन्हें यही कलर पसंद है। उस औरत की बातें सुनकर सपना खुश हो जाती है और वह खुश होकर कहती है, <laughs> आंटी जी ज़्यादा महंगी नहीं है, सिर्फ 50 रुपए की एक है। क्या 50 रुपए की एक? फुटपाथ पर 50 रुपए की चार देनी हो तो बात करो, वरना रहने दो। अगर 50 रुपए की मैं तुमसे खरीदूंगी तो मैं अपनी बेटियों को ब्रांडेड ही ना दिला दूं। चलो बेटा यहाँ से, मैं तुम्हें इससे भी अच्छी और सुंदर नेल पॉलिश दिला दूंगी। सपना सोचती है कि 50 रुपए की चार ही दे देती हूँ, कम से कम आज का तो हम दोनों बहनें खाना खा ही पाएंगी, वरना उन्हें कुत्ते के झूठे बर्गर खाने पड़ेंगे। ऐसा सोचकर सपना 50 रुपए की 4 नेल पॉलिश दे देती है और जो भी पैसे मिलते हैं उनसे खाना खरीदकर घर की तरफ जा रही थी कि तभी उसे रास्ते में एक बहुत ही मासूम बच्ची रोती हुई नजर आती है। तभी सपना उसके पास जाती है और उस मासूम बच्ची से कहती है, सुनो प्यारी बच्ची, तुम यहाँ पर अकेले क्यों हो और इतना ज़्यादा क्यों रो रही हो? और तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं? वो तो मुझे कहीं नज़र नहीं आ रहे। अच्छा, लगता है तुम कहीं गुम हो गई। अरे अरे, तुम इतना क्यों रो रही हो? ज़रा बताओ तो क्या हुआ, घबराओ मत। <laughs> मैंने अपने माता पिताजी को कभी नहीं देखा, लेकिन मैं 2 दिन से ऐसे ही भटक रही हूँ। मैं अपनी मामी के घर रहती थी, लेकिन उन्होंने मुझे अपने घर से निकाल दिया। अब मैं कहाँ जाऊँ, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। लेकिन दीदी आपको पता है, मेरे मामा कह रहे थे कि मेरे माता पिताजी आसमान में रहते हैं, वह तारा बन गए, बस मैं उन्हीं तारों से बात कर लेती हूँ। <laughs> इस मासूम बच्चे की यह बातें सुनकर सपना की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वह समझ जाती है कि वह भी उसी की तरह अनाथ है और उसकी मामी उसे अपने घर में रखना नहीं चाहती होंगी, इसलिए घर से निकाल दिया होगा। तभी सपना उस बच्ची से कहती है, कोई बात नहीं, अगर तुम्हारा कोई नहीं है मैं तो हूँ ना। आज से तुम मेरी बहन हो, जैसे मेरे लिए छोटी वैसे ही तुम। चलो, तुम भूखी होंगी, मेरे साथ घर चलो, मैं तुम्हें अपनी बहन से मिलाती हूँ। इस तरह सपना अपना बड़ा दिल कर उस छोटी सी बच्ची को अपने साथ अपने घर ले जाती है, जिसे देखकर नैना अपनी बहन से कहती है, दीदी दीदी, यह लड़की कौन है? छोटी, यह समझो कि यह हमारी बहन है, हमारी तरह अनाथ है, इसके भी माता पिता नहीं है, आज से ये हमारे साथ ही रहेगी। दीदी, यह तो बहुत अच्छी बात है, आप तो नेल पॉलिश बेचने चली जाती हैं और घर में मैं अकेले रहती हूँ, अब हम दोनों बहनें एक साथ रहेंगी।
सपना के पास थोड़ा ही खाना था, इसलिए सपना वह सारा खाना नैना और उस लड़की को खिला देती है ताकि दोनों का पेट भर जाए और सपना पानी पीकर अपना पेट भर लेती है। उसके बाद वह उस मासूम लड़की से उसका नाम पूछती है। अब तो तुम हमारी बहन बन चुकी हो, लेकिन तुमने मुझे अपना नाम नहीं बताया। तुम्हारा क्या नाम है और मुझे बताओ कि तुम्हारी मामी ने तुम्हें अपने घर से क्यों निकाला? <laughs> दीदी, मेरा नाम प्रीति है। दीदी आप बहुत अच्छी हैं, आपने मुझे पेट भरकर खाना खिलाया। मामी के घर पर तो सिर्फ 4-5 दिन में एक ही बार मिलता था और वह मुझसे बहुत ज़्यादा काम भी कराती थी। एक दिन उनकी बेटी ने मुझसे अपने कपड़ों पर इस्त्री कराने के लिए कहा और मुझसे उनकी ड्रेस जल गई। बस उनकी बेटी और मामी ने मेरी बहुत ज़्यादा पिटाई की और अपने घर से बहुत दूर मुझे एक जंगल में लाकर छोड़ दिया, जहाँ मैं आपको मिली थी। <laughs> ऐसा कहकर प्रीति बहुत ज़्यादा रोती है। नैना और सपना प्रीति को दिलासा देती हैं, उसे गले लगाती हैं और तभी नैना कहती है, अरे नहीं नहीं प्रीति, तुम्हें रोने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब तुम हमारी बहन हो, हम तुम्हारा बहुत ख्याल रखेंगे। लेकिन बस कभी कभी तुम्हें भूखा ही रहना पड़ेगा जब दीदी की नेल पॉलिश नहीं बिकती, वरना उसके अलावा तुम्हें प्यार भरपूर मिलेगा। क्यों दीदी, मैं सही कह रही हूँ ना? हाँ मेरी प्यारी बहन, तुम सही कह रही हो। अब सिर्फ मेरे ऊपर तुम्हारी ही जिम्मेदारी नहीं बल्कि प्रीति की भी आ चुकी है। अब मुझे और कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसा कहकर सपना सुबह को दोबारा से नेल पॉलिश बेचने के लिए जाती है। अब सपना के ऊपर और भी ज़्यादा जिम्मेदारी आ चुकी थी, इसलिए वह बहुत ज़्यादा मेहनत करती है। अब वह फुटपाथ पर नहीं बल्कि वह एक गली से दूसरी गली, एक गांव से दूसरे गांव, उसे जितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती वह करती, लेकिन कभी हार नहीं मानती और इतनी ज़्यादा गर्मी में आवाज़ लगा लगा कर नेल पॉलिश बेचा करती थी। नेल पॉलिश ले लो, नेल पॉलिश, बहुत सुंदर सुंदर नेल पॉलिश है, लाल, हरी, पीली, नीली, हर कलर की नेल पॉलिश। एक बार लगाकर तो देखिए, आपके नाखून बहुत ज़्यादा सुंदर लगेंगे। नेल पॉलिश ले लो, नेल पॉलिश, बहुत सुंदर सुंदर नेल पॉलिश ले लो। सपना इतनी तेज धूप में, इतनी गर्मी में नंगे पैर एक गली से दूसरी गली नेल पॉलिश बेच रही थी। इस तरह सपना की कुछ नेल पॉलिश बिक भी जाती हैं और वह उन पैसों से खाना खरीदकर घर लेकर जाती है और तीनों बहनें पेट भरकर खाती हैं। इसी तरह रोज रोज होने लगा और एक दिन सपना के पास जितनी भी नेल पॉलिश थी वह सब खत्म हो जाती हैं और वह बहुत उदास हो जाती है। तभी नैना और प्रीति सपना के पास आती हैं और उसे कहती हैं, दीदी बहुत समय हो गया, आज आप नेल पॉलिश बेचने नहीं जा रही और आप इतनी ज़्यादा उदास क्यों बैठी हैं? मेरी प्यारी बहनों, मेरे पास जितनी भी नेल पॉलिश थी वह सब बिक चुकी हैं। अब मेरे पास पैसे नहीं हैं कि मैं और नेल पॉलिश खरीद कर उन्हें बेच पाऊँ। पता नहीं अब मैं तुम दोनों का पालन पोषण कैसे करूँगी। लगता है अब तो भीख मांगकर ही अपना गुजारा करना पड़ेगा।
नहीं नहीं दीदी, हम भीख नहीं मांगेंगे, आप नेल पॉलिश ही बेचेंगी। मगर कैसे मेरी प्यारी बहन, मेरे पास तो एक भी रुपया नहीं है नेल पॉलिश लाने के लिए। दीदी आपको पता है, जब आप नेल पॉलिश बेचने जाती थी तो मैं और नैना हम खेलने के लिए एक जंगल में जाते थे। तभी हमने वहाँ पर एक मशीन देखी जिसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा सुंदर सुंदर नेल पॉलिश थी। आपको पता है, वह बिल्कुल सोने और चांदी की तरह चमक रही थी। यह देखकर नैना और मैं दंग रह गए। क्यों नैना, हम दोनों आपको उसके बारे में बताना चाहते थे लेकिन मौका ही नहीं मिला। हमें वहां जाकर देखना चाहिए आखिर वह मशीन कैसी है और उसके ऊपर सोने और चांदी की नेल पॉलिश कहाँ से आई। सच में तुमने सोने और चांदी की नेल पॉलिश की मशीन देखी, फिर तो हमें वहां जाकर जरूर देखना चाहिए। ऐसा कहकर सपना नैना और प्रीति के साथ उस जगह पहुंच जाती है जहां पर सोने और चांदी की नेल पॉलिश की मशीन थी। वह नेल पॉलिश बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी। यह देखकर सपना चौंक जाती है। अरे हाँ, यहाँ तो सच में सोने और चांदी की नेल पॉलिश की मशीन है और ये नेल पॉलिश कितनी ज़्यादा सुंदर है। ऐसी नेल पॉलिश तो मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखी। सच में यह बहुत अद्भुत नज़ारा है। सपना ऐसा कह ही रही थी कि तभी वहाँ पर एक जादूगरनी आ जाती है और वह सपना से कहती है, यह जादुई सोने और चांदी की नेल पॉलिश की मशीन है और यह मशीन मैं सिर्फ उसे ही देती हूँ जो अपने से पहले दूसरों के बारे में सोचता हो, नेक दिल के साथ साथ ईमानदार भी हो और हमेशा दूसरों की मदद करने वाला हो। तुम मुझे अपनी कोई ऐसी सच्चाई बताओ जिससे तुमने किसी दूसरे का फायदा किया हो, तभी मैं तुम्हें अपनी यह जादुई सोने और चांदी की नेल पॉलिश वाली मशीन दूंगी, वरना तुम्हें यहाँ से कुछ भी नहीं मिलेगा। जादूगरनी जी, आपको पता है कि सपना दीदी कितनी ज़्यादा अच्छी है। मैं उनकी अपनी सगी बहन नहीं हूँ, रास्ते में मिली थी और उन्होंने मेरी देखभाल बिल्कुल अपनी बहन नैना की तरह की है। नैना और मुझ में कभी कोई फ़र्क नहीं किया। पहले सपना दीदी हम दोनों को खिलाती है और जब थोड़ा बहुत बच जाता है तो खुद खाती है और कभी कभी तो सपना दीदी को भूखा भी सोना पड़ता है हमारी वजह से। इतनी अच्छी है हमारी सपना दीदी। जादूगरनी जी, अब तो आप हमारी मदद करेंगी ना? <laughs> प्रीति के आंसू देखकर जादूगरनी को उनके ऊपर भरोसा हो जाता है और उसकी भी आंखों में आंसू झलक उठते हैं। तभी जादूगरनी सोने और चांदी की नेल पॉलिश की मशीन देते हुए सपना से कहती है, सपना तुम बहुत अच्छी हो, तुमने मुसीबत में एक अनाथ बच्चे की मदद की, इसलिए मैं तुम्हें यह जादुई सोने और चांदी की नेल पॉलिश की मशीन देती हूँ। तुम एक बटन दबाना तो तुम्हारे सामने बहुत सारे सोने और चांदी की नेल पॉलिश आ जाएंगी, जिसे बेच बेच कर तुम अपना और अपनी दोनों बहनों का अच्छी तरह पालन पोषण कर पाओगी। हमेशा तुम्हें इस मशीन से सोने और चांदी की नेल पॉलिश मिलते रहेंगी। खुश रहो बेटा और ऐसे ही हमेशा दूसरों की मदद करती रहना।
सपना जादुई सोने चांदी की नेल पॉलिश की मशीन अपने साथ घर लेकर आ जाती है और वह जैसे ही बटन दबाती है तो उसे बहुत सारी सोने और चांदी की नेल पॉलिश मिलती हैं। सोने और चांदी की नेल पॉलिश अभी तक मार्केट में नहीं आई थी, इसलिए वह सबको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं और वह तुरंत ही बिक जाती हैं। और सपना रोज़ रोज़ सोने और चांदी की नेल पॉलिश बेच बेच कर बहुत ज़्यादा अमीर हो जाती है और वह अपनी एक कॉस्मेटिक की शॉप खोलती है। नैना और प्रीति का स्कूल में एडमिशन करा देती है। दोनों बहनें एक साथ स्कूल जाने लगती हैं और सपना कॉस्मेटिक की शॉप पर अपनी सोने और चांदी की नेल पॉलिश बेचा करती थी। सपना के ही सामने एक सुजाता नाम की कॉस्मेटिक की शॉप थी, जिसके शॉप पर बहुत कम ग्राहक आने शुरू हो जाते हैं। यह देखकर सुजाता आग बबूला हो जाती है। जब से इस अनाथ लड़की ने मेरे सामने अपनी कॉस्मेटिक की शॉप खोली है तब से मेरे ग्राहक तो बिल्कुल ना के बराबर आते हैं। सबके सब इस सपना की बच्ची के ही पास जाते हैं। पता नहीं ये मनहूस सोने चांदी की नेल पॉलिश कहाँ से लेकर आती है, हमें तो कहीं नहीं मिलती। मुझे इसका कुछ करना ही पड़ेगा, वरना मैं तो सड़क पर आ जाऊंगी। ऐसा कहकर सुजाता रात होने का इंतजार करती है और सपना के ऊपर पूरे दिन नजर रखती है। लेकिन तभी सुजाता देखती है कि जादुई सोने और चांदी की नेल पॉलिश की मशीन से सपना रात को बहुत सारी नेल पॉलिश ले रही थी और उसी समय उसे पता चल जाता है कि उसके पास जादुई मशीन है जिसकी मदद से वह सोने और चांदी की नेल पॉलिश लेती है। यह देखकर वह बहुत ज़्यादा खुश होती है। <laughs> तो ये बात है, इस मनहूस के पास जादुई मशीन है जो इसे सोने चांदी की नेल पॉलिश देती है। तो ये जादुई मशीन तो मेरे पास होनी चाहिए, इसकी मदद से मैं कितनी ज़्यादा अमीर हो जाऊंगी। और ये है ना दोबारा से गरीब, क्योंकि इसके पास ये जादुई मशीन तो रहेगी नहीं, क्योंकि मैं इसे चुरा लूंगी। <laughs> ऐसा सोचकर सुजाता बहुत खुश होती है और जब सपना अपने घर चली जाती है तो वह जादुई मशीन चुराकर अपने घर लेकर आ जाती है और जैसे ही बटन दबाती है तो उसे बहुत तेज का करंट लगता है और वह बहुत दूर जाकर गिरती है। लेकिन सुजाता नहीं मानती, वह लालची थी और वह बार बार जादुई मशीन को हाथ लगाती रहती है, जिस वजह से करंट लगता रहता है। करंट लग लग कर उसकी मृत्यु हो जाती है और जादुई सोने चांदी की नेल पॉलिश की मशीन दोबारा से सपना की शॉप पर चली जाती है। इस तरह सुजाता को उसके लालच की सज़ा मिल जाती है और सपना अपने अच्छे स्वभाव की वजह से अपने गांव के गरीब अनाथ लोगों की बहुत मदद करती है और अपनी दोनों बहनों के साथ एक हंसी खुशी जीवन बिताती है।